Famous actress Divyanka Tripathi TV की सबसे फेवरेट बहू में से एक है। divyanka tripathi ने टीवी की दुनिया में बहुत सारा काम किया, काफ़ी अच्छे सीरियल से फैंस को काफ़ी इम्प्रेस भी किया। लेकिन क्या आप जानते हैं कि प्यारी सी दिखने वाली divyanka tripathi को एक बार Casting Couch से होकर भी गुजरना पड़ा था? जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। टीवी की famous actress divyanka tripathi casting couch के दर्द से होकर गुजर चुकी हैं। इस बारे में divyanka tripathi ने इंटरव्यू में खुलासा किया कि किस तरीके से शुरुआती दिनों में उनके साथ मुंबई में क्या क्या हुआ, जिसे वो आज याद भी नहीं करना चाहती हैं। divyanka tripathi अपनी खूबसूरती के साथ अपने टैलेंट से लोगों को दीवाना बना चुकी हैं। हालांकि यहां तक पहुंचने का जो उनका सफर था वो बिल्कुल भी आसान नहीं था। एक्ट्रेस को एक टाइम पर Casting Couch का सामना करना पड़ा, जिसके बारे में फाइनली divyanka tripathi ने खुलासा किया। और उनका खुलासा करने का मकसद सिर्फ इतना था कि टीवी Industry और बॉलीवुड में जो लड़कियां छोटे शहरों से आती हैं, अपना करियर बनाना चाहती हैं, वो इस बात से अनजान ना रहे कि Industry में आने के बाद उन्हें कैसे कैसे लोगों से मिलना पड़ेगा। कुछ टाइम पहले divyanka tripathi ने अपने एक इंटरव्यू में Casting Couch को लेकर खुलासा किया था। उन्होंने बताया था कि Industry में काम कैसे होता है। उन्होंने कहा कि जो लोग इस तरह की चीज़ों में शामिल होते हैं उनकी भाषा जो है काफ़ी दिलचस्प होती है। वो ये कहकर लोगों को गुमराह करने की कोशिश करते हैं कि Industry में काम ऐसे ही मिलता है, कैसे कैसे बड़ी एक्ट्रेसेस को Casting Couch के जरिए काम मिला। छोटे शहर से आने वाली लड़कियों को इस तरीके का लालच दिया जाता है। उन्हें कहा जाता है कि तुम भी एक दिन टीवी की बहुत बड़ी स्टार बनोगी। लेकिन ये जो है ये यहाँ का ट्रेंड है। इन लोगों का कहना होता है कि इसे Casting Couch नहीं कहा जाता है, ये तो सिर्फ एक डील होती है कि अगर आप ऐसा करेंगी तो आपको बड़े सीरियल में काम करने का मौका मिलेगा और एक बार आपको काम करने का मौका मिला तो पीछे मुड़कर देखने की कोई भी जरूरत नहीं। अपने एक्सपीरियंस के बारे में बात करते हुए दिव्यांका ने कहा कि एक मुलाकात के बाद उन्होंने बताया कि उन्हें एक रोल के लिए चुना गया, लेकिन उसके बाद उस शख्स के असिस्टेंट ने कहा कि उसे तुरंत अमेरिका के लिए जाना होगा ताकि वो दोनों कुछ टाइम अकेले बिता सके और एक दूसरे को बेहतर जान सके। divyanka tripathi को उस टाइम पर इतनी समझ नहीं थी, लेकिन उस आदमी की बातों से साफ पता लग रहा था कि वो दिव्यांका को क्या लालच देने की कोशिश कर रहा है। divyanka tripathi ने इंटरव्यू में बताया कि ऐसे लोग सिर्फ आपको गुमराह करते हैं, उन्हें इससे 2 बार गुजरना पड़ा। वहीं इंटरव्यू के दौरान divyanka tripathi ने कहा कि वो एक एक्टर के पहले ब्रेक के दौरान कई लोगों के कई तरह से फायदा उठाने की कोशिश करते हैं। यहाँ तक कि वो ये भी धमकी देते हैं कि अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो मैं तुम्हारा करियर बर्बाद कर दूंगा। divyanka tripathi ने खुलकर Industry में चल रहे Casting Couch पर बात की और इस Industry का काला सच सबके सामने रखा। जो भी लोग इस Industry में एक्टर बनने के लिए आते हैं उनका सपना होता है कि एक टाइम पर वो बड़े एक्टर्स बन जाएंगे, बड़े सीरियल या फिर फिल्मों में उन्हें काम मिलेगा। लेकिन इस Industry में घुसने के टाइम पर ही कुछ लोग उन्हें ऐसे टकराते हैं जो कि उनका फायदा उठाना चाहते हैं, उन्हें गुमराह करने की कोशिश करते हैं। और इन सब चीज़ों से होकर गुजर चुकी हैं टीवी एक्ट्रेस divyanka tripathi, जिन्होंने Casting couch के बारे में खुलकर बात की और ये भी बताया कि वो 2 बार Casting Couch से होकर गुजरी है। divyanka tripathi के इंटरव्यू से इस बात को क्लियर होने में टाइम नहीं लगा कि Industry में जो लोग सपना लेकर आते हैं कि वो एक्टर बनेंगे, उनकी राह इतनी आसान नहीं होती, क्योंकि Industry में आने के बाद उन्हें ऐसे बहुत सारे लोग मिलेंगे जो उनका फायदा उठाने की कोशिश करेंगे। अगर आपने FilmiBeat को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। आप हमारा ये वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो उसे भी लाइक कीजिए। बॉलीवुड और टीवी से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए FilmiBeat.